आज की नाश्ता होने वाली है एकदम खास। जब कभी भी हल्की फुल्की भूख हो तो इस नाश्ते को फटाफट से बना सकते हैं। तो वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा देखिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने इस नाश्ते को बनाने के लिए उबले हुए आलू ले लिया है। तो आलूओं को हमने उबाल के और छिलका उतार लेना है। तो यहाँ पे हम दो आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं। आलू मतलब कि मीडियम साइज़ है, बड़ा साइज़ का एक ही आलू है, हमने इसमें से दो हिस्से कर लिए हैं। तो इसको हमें ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है। आप चाहे तो इसे मैश भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें गुठली वगैरह रह सकते हैं। यहाँ पे हम आधी चम्मच जीरा ऐड करेंगे, आधी चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे, आधी चम्मच ही हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और आधी चम्मच से ज़्यादा हम थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। नमक ऐड करेंगे हम यहाँ पे स्वाद के अनुसार, तो आप लोग अपने स्वाद के अनुसार यहाँ पे नमक ऐड कर लीजिएगा। एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा और एक चम्मच ही हम इसमें गेहूं का आटा ऐड करेंगे, एक से डेढ़ चम्मच। उसके बाद हम दो चम्मच यहाँ पे कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। इससे जो हमारा नाश्ता है वो बहुत ही क्रंची और Crispy बनता है। तो इनको अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसको अच्छे से मसल मसल के मिक्स करना है, ज़्यादा हल्के हाथों से इसे नहीं मसलना है, बिल्कुल अच्छे से मसल के मिक्स करना है ताकि आलू जो है ना वो सारा अच्छे से मुलायम हो जाए। तो इस तरीके से हमें इसको मैश कर लेना है, मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से हमने आटे को मसल के अच्छे से मिक्स कर लिया। जैसे हम आटे गूंथते हैं ना, बिल्कुल वैसे हमने कर लिया है, मुलायम और बहुत ही मुलायम हो चुका है। अब हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे थोड़ी सी और हाथों में, और इसको एक अच्छा सा प्यारा सा रोल बना लेंगे। तो हाथों की मदद से ही हम इसको अच्छा सा रोल बना लेंगे। जब तेल हम लगा लेंगे ना तो ये चिपकता नहीं है। और सरफेस पे हम थोड़ी सी ऑयल लगा के और इसको अच्छा सा रोल करके सेट कर लेंगे। और इसको हमें पतले पतले काट लेने हैं। तो एक तरफ से हम काटते जाएंगे। तो यहाँ पे हम काटेंगे, एक आप जितने पतले इसको रखना चाहे उतने पतले आप इसके कटिंग कर सकते हैं। तो काटने से नाश्ता जो है ना एक ही साइज़ के बनेंगे और डिज़ाइन जो है एक ही जैसे बनेंगे। तो यहाँ पे हम सभी नाश्ते को ऐसे ही काट लेंगे। अगर आपको इसका शेप अलग देना चाहते हैं तो अलग तरीके से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी। हाथों में लेके इसको गोल गोल टिकिया की तरह भी बना सकते हैं या इसको अच्छे से चौकोर भी इसको काट सकते हैं, जैसे मर्जी वैसे इस नाश्ते को बना सकते हैं। लेकिन हम इसको लंबे में इस नाश्ते को बना रहे हैं ताकि देखने में ये काफ़ी सुंदर लगे। तो यहाँ पे देखिए सभी को हमने ऐसे ही काट लिया है, बिल्कुल कितना सुंदर लग रहा है देखने में ही। तो अब इसको हमें फ्राई कर लेना है। तो गैस चूल्हे पे हमने कढ़ाई रख के तेल इसमें गरम कर लिया है और एक एक करके इस नाश्ते को डालते जाएँगे। फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत ही Crispy, बहुत ही कुरकुरा बनता है। चाय के साथ आप इसे सुबह शाम कभी भी बना सकते हैं। जब शाम को चार बजे हल्की फुल्की भूख हो तब इसे बना सकते हैं, या सुबह में भी नाश्ते के जगह पे चाय के साथ आप इसे बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो जितना आया है कढ़ाई में उतना हमें इस नाश्ते को एक बार में डाल देना है और थोड़ी सी जगह छोड़ के डालना है ताकि जब ये नाश्ता फ्राई हो तो ये थोड़ा सा फूलता भी है। और देखिए यहाँ पे एक तरफ होने के बाद इसको हम आराम आराम से पलटेंगे। ये टूटता नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको कैसे भी हम पलटें। तो हम यहाँ पे चम्मच की मदद से इस नाश्ते को पलट ले रहे हैं और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। लो फ्लेम पे हमारा नाश्ता जो है वो काफ़ी ऑयली हो जाएगा और हाई फ्लेम पे नाश्ता जो है वो ऊपर ऊपर से फ्राई हो जाएगा और अंदर से कच्चा ही रहेगा। तो इसे हमें अच्छे से मीडियम फ्लेम करके फ्राई कर लेना। और देखिए यहाँ पे कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है। अब हमें इस नाश्ते को निकाल लेना है। कलर भी देखने में काफ़ी सुंदर आ रहा है, तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये नाश्ता जो है बहुत ही क्रंची बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे हम इस नाश्ते को बना के निकाल लेंगे, प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे हम धनिया की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। आप लोग इसे टोमेटो केचप के साथ या चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप लोगों को ये नाश्ता बहुत ही पसंद आने वाला है, बच्चों को भी ये नाश्ता काफ़ी पसंद आने वाला है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे हम लोग को काफ़ी मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाते रहने के लिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए।